So what's up what's up what's up? हाँ जी मित्रों, क्या हाल चाल है आप सबके? How is everyone doing? Is the audio video all good? फटाफट सारे बच्चे एक बार चैट बॉक्स में मुझे थम्स अप दे दीजिए if everything is all right, so that so that so that without much ado we can begin with today's session. आज के सेशन का शुभ आरंभ कर सकते हैं। ऑल गुड है सर, ऑल गुड है, ऑल गुड है, ऑल गुड है। मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो पे अपने अटेंडेंस लगा दीजिए वीडियो को लाइक करके, ताकि ये बाकी CA inter स्टूडेंट्स तक भी पहुंच सके। And yes, let's begin, let's begin, let's begin, let's begin with the chapter of audit documentation. ये चैप्टर हमारे नोट्स में चैप्टर नंबर थ्री में आता है। अगर आईसीएआई के स्टडी मटेरियल के हिसाब से जाए तो चैप्टर नंबर सिक्स। सर ये चैप्टर कैसा है तो ये मैं आपको बता देता हूं, वैसे भी हमने क्लास में भी डिस्कस किया था। Sir it is very very easy, कहीं ना कहीं हम इसको वेरी वेरी इजी की कैटेगरी में डाल सकते हैं और आपको एग्जाम में कम से कम इसमें से चार छह चार से छह नंबर चार से छह नंबर का शॉर्ट शॉर्ट क्वेश्चंस मिलेंगे मिलेंगे एंड आप इसमें पूरे में से पूरे नंबर स्कोर कर सकते हो। तो सर सबसे पहले एक बात बताओ, इस पे कौन सा एसे लगता है? इस पे लगता है हमारा एसए टू थर्टी। एसए टू थर्टी क्या था सर? एसए टू थर्टी बेसिकली बोलता है, इससे पहले याद है हमने एसए थ्री हंड्रेड किया था? हाँ, तो बताओ थ्री हंड्रेड क्या था सर? थ्री हंड्रेड में होती थी प्लानिंग, थ्री हंड्रेड में कहीं ना कहीं प्लानिंग होती थी। हाँ, थ्री हंड्रेड में प्लानिंग होती थी। तो ये प्लानिंग कितने लोग करते हैं? मैंने कहा दो लोग करते हैं, और इन दोनों का काम है अपना जो प्लान है ना उसको डॉक्यूमेंट करे तीस तारीख को। इन दो लोगों का काम है जो इनका प्लान है इसको डॉक्यूमेंट करे तीस तारीख को। तो याद रखना ऐसे दो सौ तीस किसकी बात करता है? Audit Documentation की। अब सर डॉक्यूमेंट क्या करना है? मैंने कहा सिंपल सी बात है, जो आपकी ऑडिट की साइकिल है, जो आपकी ऑडिट की साइकिल है उसको आपने यहां पे रिकॉर्ड करके चलना है, ठीक है। सर ऑडिट की साइकिल क्या थी? हम ऑडिट प्रोसीजर्स परफॉर्म करते हैं तो क्या मिलता है? ऑडिट एविडेंस ऑब्टेन करते हैं। जो ऑडिट एविडेंस ऑब्टेन करते हैं उस पे क्या ड्रॉ करते हैं? कंक्लूजन। तो ये जो थ्री स्टेप प्रोसेस है, audit procedure, audit evidence, audit conclusion, इसको बस आपने रिकॉर्ड करके चलना है। एंड इसी Audit Documentation को हम वर्क पेपर भी बोलते हैं, इसी Audit Documentation को हम वर्क पेपर भी बोलते हैं। ये डॉक्यूमेंटेशन करनी जरूरी है। और ईवाई वाले तो पता है क्या बोलते हैं? Work not documented is work not done. तो आपके पास एक सबूत होना चाहिए कि आपने अपना ऑडिट प्रॉपरली किया है। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। अब आईसीएआई आपसे पूछ सकता है इसके एग्जाम्पल बताओ, तो एग्जाम्पल में कुछ भी लिख दो। हमने जो पिछले ऐसे में डिस्कस किया था ऑडिट प्रोग्राम, आप उसको डॉक्यूमेंट कर सकते हो। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर। इसके अलावा सर जो आप अपने एनालिटिकल प्रोसीजर्स करते हो, एनालिसिस करते हो, उसको डॉक्यूमेंट कर लो। तो दो ए ए वाली चीजें हो गई, क्या? ऑडिट प्रोसीजर, एनालिसिस। इसके अलावा याद है आप ऐसे फाइव जीरो फाइव में कंफर्मेशन भेजते हो, एक्सटर्नल कंफर्मेशन। हाँ सर। तो जो आपके लेटर्स ऑफ कंफर्मेशन है उसको डॉक्यूमेंट कर लो।
इसी के साथ सर हम क्या कर सकते हैं, ऑडिट प्रोग्राम का दूसरा नाम क्या होता है सर? चेकलिस्ट। आप चेकलिस्ट को भी डॉक्यूमेंटेशन में डाल सकते हो। एंड लास्ट में ये कहता है अगर कोई कॉरेस्पॉन्डेंस है, कोई बातचीत वगैरह आपने करी है including email for some significant matters, वो भी इसका पार्ट बन जाएंगे। तो ए ए सी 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 करके आप इन बेसिक बेसिक बातों को ध्यान रख सकते हो। सर क्या क्या आ गया इसमें? मैंने कहा इसमें आ गया ऑडिट प्रोग्राम, एनालिसिस, जो आप कंफर्मेशन लेते हो, जो आपका ऑडिट प्रोग्राम का दूसरा नाम है चेकलिस्ट, एंड लास्ट में आ जाता है correspondence including email on significant matters. अब ये सिग्निफिकेंट मैटर्स क्या है, थोड़ी सी देर में हम इसकी बात करेंगे, ठीक है सर। अब सर एक बात बताओ, ऑडिटर का ऑब्जेक्टिव क्या है? What is the objective? क्यों हम ये डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं? भाई साहब आपको डॉक्यूमेंटेशन करना जरूरी है क्योंकि आपके पास एक रिकॉर्ड होना चाहिए, आपके पास एक रिकॉर्ड होना चाहिए जिसके बेसिस पे आपने अपनी रिपोर्ट दी। कल को आके कोई आपका गला पकड़े और बोले ए ऑडिटर किस बिना पे तुमने अपनी रिपोर्ट इशू करी, तो आपके पास उसके लिए एक सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट रिकॉर्ड होना चाहिए कि भाई इस रिकॉर्ड के बेसिस पे मैंने अपनी रिपोर्ट बनाई, ठीक है सर। क्या मैं दूसरे तरीके से कह सकता हूं ये एक एविडेंस है, ये एक एविडेंस है कि आपने अपना audit as per the standards on auditing किया। हाँ sir, that means the audit was planned and performed as per the standards plus legal and regulatory requirement, यानी कंपनीज एक्ट की भी रिक्वायरमेंट से कंप्लाई किया है। तो दो बेसिक सी बातें आपने समझनी है सर, क्या क्या। एक तो आपके पास सफिशिएंट एंड अप्रोप्रिएट रिकॉर्ड है कि आपकी जो रिपोर्ट है ना उसके लिए रिकॉर्ड मिल गया, आपकी रिपोर्ट के लिए रिकॉर्ड मिल गया। दूसरा कहता है कि आपके पास एविडेंस है, सबूत है कि आपने अपना audit as per standards on auditing किया है। अब ये जो एविडेंस वाली चीज है इसको एज इट इज यहां ले आओ, ये जो एविडेंस वाली चीज है इसको एज इट इज नीचे ले आओ। अब सर एविडेंस वाली लाइन एक तो रिपीट कर दी नेचर ऑफ Audit Documentation में, ठीक है सर। दूसरा आप बोलोगे हमें एविडेंस मिल जाता है, तो एविडेंस पे हम क्या ड्रॉ करते हैं, कंक्लूजन। एंड जब कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं तो हमारा ओवरऑल ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाता है, ठीक है, ठीक है सर। तो है सिमिलर पॉइंट्स, है सिमिलर पॉइंट्स, मैंने बस आपको इसको करने का नजरिया बता दिया कि कैसे करना है, ठीक है। ये बात समझ आती है? हाँ सर। अब आता है हमारा फेवरेट क्वेश्चन आईसीएआई की तरफ से, what is the purpose of audit documentation? RTP May 21। सारे के सारे बच्चे चैट बॉक्स में लिखेंगे रेडी। आ जाओ मेरे साथ, सारे के सारे बच्चे जल्दी से चैट बॉक्स में लिखो रेडी, आ जाओ। Come on come on come on, ready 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 sir. अब सर एक बात बताओ, पर्पस ऑफ Audit Documentation क्या है? मैंने कहा सिंपल सी बात है, हम Audit Documentation को आगे के लिए रिटेन करेंगे। हम जो इस बार डॉक्यूमेंटेशन कर रहे हैं वो आगे के लिए रिटेन करेंगे। फॉर एग्जांपल कोई रेंट एग्रीमेंट है जो पांच साल तक वैलिड है, तो ठीक है, एक बार आपने ले लिया उसको रिटेन करो कि अगले साल भी काम आ जाएगा। तो सबसे पहले एक पॉइंट क्या आपने ध्यान रखना है, retaining the record, retaining the record of matters having continuing significance of future audit. Future के लिए रिटेन करा। अब जब वो फ्यूचर आ जाए, अब जब वो फ्यूचर आ जाए तो सर ये किसमें हेल्प करेगा?
ये आपकी इंगेजमेंट टीम को, ये आपकी इंगेजमेंट टीम को हेल्प करेगा in planning and performing the audit. ठीक है सर, अब प्लानिंग एंड परफॉर्मिंग तो ठीक है, प्लानिंग एंड परफॉर्मिंग तो ठीक है, बट काम सारा आप करोगे या किसी और से करवाओगे? सर किसी और से करवाओगे। तो जब भी आप काम किसी और से करवाते हो तो वो थ्री मैजिकल लेटर्स क्या हैं? वो थ्री मैजिकल लेटर्स क्या है? फटाफट सारे बच्चे चैट बॉक्स में बता दो। D S R, D S R हमने पिछले रिवीजन सेशन में भी डिस्कस किया था। सर डी एस आर का मतलब क्या है? डायरेक्ट सुपरवाइज एंड रिव्यू। जैसे ही आपने डायरेक्ट सुपरवाइज एंड रिव्यू बोला, आपने तीन पॉइंट्स खोल दिए अपने लिए। सर कौन कौन से? Assist the engagement team to direct and supervise the work. ओ, यानी आप डॉक्यूमेंटेशन दिखा के सामने वाले को बता सकते हो ऐसे काम करना है तूने, और जब वो काम कर ले तो उसके काम को चेक भी आप डॉक्यूमेंटेशन से कर सकते हो। तो सर रिव्यू वाले दो पॉइंट बताओ। मैंने कहा रिव्यू वाले ये दो पॉइंट्स हैं जो आपके रिव्यू वाले हैं, ये हैं पॉइंट नंबर फाइव और सिक्स, जो कहीं ना कहीं रिव्यू की बात करते हैं। सर इसमें क्या आएंगे? इसमें आएंगे आपके quality control review as per S Q C one, वही क्वालिटी कंट्रोल की बात करता है। प्लस अगर कोई एक्सटर्नल इंस्पेक्शन होती है लेट से by NFRA as per the laws and regulation, तो वो भी एकदम प्रॉपरली हो पाएगी। एंड लास्ट में जब आप रिव्यू कर रहे हो तो आप सामने वाले को उसके वर्क के लिए अकाउंटेबल कर रहे हो। So the last point would be making the engagement team accountable for their work. क्या यही फ्लो है जो हमने सारे पॉइंट्स कवर करें? हाँ सर, फटाफट मुझे पांचों पॉइंट्स रिकॉल कराओ, कुछ चैट बॉक्स में लिखने की जरूरत नहीं, मुझे बताओ। सबसे पहले सर क्या करते हैं हम? फ्यूचर के लिए करते हैं। जो हम डॉक्यूमेंटेशन आज की डेट में कर रहे हैं फ्यूचर के लिए कर रहे हैं, यानी retaining the work of continuing significance for future audit. अब जब फ्यूचर आ गया तो हेल्प करेगा in planning and performing the audit. काम खुद करेंगे, किसी और से करवाएंगे? किसी और से करवाएंगे। डायरेक्ट सुपरवाइज एंड रिव्यू। तो आपके यहाँ पे सारे पॉइंट्स हो गए। रिव्यू के दो पॉइंट क्या है सर? एक तो क्वालिटी कंट्रोल रिव्यू जो हम अपनी फर्म के अंदर करते हैं, एक अगर कोई एक्सटर्नल इंस्पेक्शन के लिए आए तो वो भी रिव्यू कर सकता है। लास्ट में जब रिव्यू हो रहा है तो सामने वाला अपने वर्क के लिए अकाउंटेबल हो गया। So making the other person accountable for their work. Quickly give me a done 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 in the chat box if this answer is crystal clear to you. जल्दी से सारे बच्चे D D D in the chat box. बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए। क्लियर है? Come on, yes sir. अब सारे के सारे बच्चे मेरे साथ आ जाओ। सर ये अगला पॉइंट क्या कहता है? ये अगला पॉइंट क्या कहता है? जब आप ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन बना रहे हो, जब आप ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन बना रहे हो तो उस डॉक्यूमेंटेशन को देख के कोई एक्सपीरियंस्ड ऑडिटर जिसका इस ऑडिट से कोई लेना देना नहीं है, जिसका इस ऑडिट से कोई लेना देना नहीं है, क्या समझ पाएगा? मैंने कहा वही तो समझ पाएगा जो आपने डॉक्यूमेंट किया है। यह कहता है अगर आपने डॉक्यूमेंटेशन बनाई और कोई बाहर वाला बंदा आके देखता है डॉक्यूमेंटेशन को तो वो क्या समझेगा? सर वही तो समझेगा जो आपने डॉक्यूमेंट किया है। सर हमने क्या डॉक्यूमेंट किया है? Audit procedure, audit evidence, conclusion, यही तीन बातें लिखी हैं। Audit procedure, audit evidence, conclusion. But एक चीज एक्स्ट्रा लिखी है सर, क्या? सिग्निफिकेंट मैटर्स। कहीं ना कहीं उसको सिग्निफिकेंट मैटर्स भी पता चलेंगे। सिग्निफिकेंट मैटर्स क्या होते हैं बस पांच मिनट में आपको भी मैं रिवाइज कराता हूं, ठीक है? ठीक है सर। तो बड़ा इजी था कि क्या समझते हैं हम ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन से। अब सर जब मैं nature, timing and extent of procedures document कर रहा हूं तो मुझे क्या क्या रिकॉर्ड करना है? यह कहता है जब भी आप प्रोसीजर्स को रिकॉर्ड कर रहे हो ये बताओ आप कौन सी चीज टेस्ट कर रहे हो। अगर आप परचेजेस टेस्ट कर रहे हो तो बताओ आपने एंटिटी की परचेजेस टेस्ट करी। अगर आप उसके एसेट्स चेक कर रहे हो तो एसेट्स बताओ चेक करें और उनकी कौन सी असर्शंस चेक करी। तो ये कहता है सबसे पहले डॉक्यूमेंट करो करेक्टरिस्टिक्स ऑफ द आइटम्स और मैटर्स टेस्टेड। आपने एक्चुअल में क्या टेस्ट किया, आपने एक्चुअल में क्या टेस्ट किया। फिर आपने दो लोगों के नाम बताने, सर कौन, किसने टेस्ट किया, किसने रिव्यू किया, किसने टेस्ट किया, किसने रिव्यू किया और कब कब किया। आहा, क्या उच्च विचार है सर। फिर से बोलो मेरे साथ, किसने टेस्ट किया, किसने रिव्यू किया और कब कब किया। सर इसका क्या मतलब है? Who perform the work and date of work perform, who reviewed the work and date of review. ये बेसिक सी बातें भी आपने अपने ऑडिट प्रोसीजर्स के साथ लिख के चलनी है। क्या ये बात समझ आती है? हाँ सर, यही छोटे छोटी बातें हैं जो एग्जाम में आपको तीन तीन नंबर दे सकती है, बस आपने फील के साथ इनको समझ के चलना है। क्लियर है पॉइंट? हाँ सर। अब आता है मेरा favourite question, RTP November 18 and one of the five star topics कहीं ना कहीं एग्जाम में देखने को मिल सकता है। सारे बच्चे चैट बॉक्स में लिखो ready, then let's begin with this question. बहुत प्यारा क्वेश्चन है, मजा आ जाएगा। मानसी कह रही है सर हाँ डायरेक्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन बैंक में, क्या बात है। ऑल सेट, रेडी है सर? अब इधर आओ। जब शुभम सर ने आपको फैक्टर्स पढ़ाए थे क्लास में तो मैंने क्या बोला था सर, तीन चीजों को ध्यान में रख के फैक्टर्स बताए जाते हैं। Factors affecting the form, content and extent of documentation. इसमें से किसको इग्नोर करना है, जैसे वो तुमको करती है सर, इसमें से हमको इग्नोर करना है फॉर्म को, कहीं ना कहीं कंटेंट और एक्सटेंट पे डिपेंड करेगा। तो मुझे बताओ, सबसे पहले उठा लेते हैं एक्सटेंट।
सबसे पहले उठा लेते हैं एक्सटेंट, कितना डॉक्यूमेंट करना है सर, ये किस पे डिपेंड करेगा? सबसे पहले तो एंटिटी, यानी आपकी एंटिटी क्या ये साइको एंटिटी है, यानी the first point is size and complexity of the entity, complexity complexity of the entity, ठीक है सर। दूसरा आपकी डॉक्यूमेंटेशन किस पे डिपेंड करेगी sir? Risk of material misstatement, जितनी ज्यादा रिस्क उतनी ज्यादा एक्सटेंट ऑफ डॉक्यूमेंटेशन। सो अगला पॉइंट हो गया identified risk of material misstatement. And तीसरा क्या है सर? तीसरा है आपका एस ए 505 वाला। जब S A 505 external confirmation लेते वक्त आपको कोई गलती मिलती है, जब एक्सटर्नल कंफर्मेशन लेके फाइनेंशियल स्टेटमेंट में गलती मिलती है तो उसको क्या बोलते हैं? एक्सेप्शंस आइडेंटिफाइड। तो यही तीन पॉइंट्स बस आपने ध्यान रखने हैं। एक्सटेंट को किससे फर्क पड़ता है सर? तीन चीजों से फर्क पड़ता है, जल्दी से बता दो। एंटिटी से, रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट से, और मिसस्टेटमेंट का दूसरा नाम क्या होता है? एक्सेप्शन आइडेंटिफाइड। ये आपके तीन पॉइंट तो हो गए, ठीक है सर। अब मुझे बता दो कंटेंट में क्या आता है, जो आपकी ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन है उसका कंटेंट क्या होता है? तो सबने मुझे बताया था सर प्रोसीजर्स परफॉर्म्ड, ओ, उसके बाद क्या मिलता है? एविडेंस ऑब्टेन्ड, एंड लास्ट में आता है कंक्लूजन। मैं कहता हूं कंक्लूजन मिले या ना मिले, आपको कंक्लूजन मिले या ना मिले, आपने इसको डॉक्यूमेंट करके चलना है। तो सर तीन पॉइंट्स क्या हो गए? पहला पॉइंट हो गया ऑडिट प्रोसीजर्स परफॉर्म्ड, ठीक है सर। ये प्रोसीजर्स आपकी मेथोडोलॉजी और टूल्स के हिसाब से होने चाहिए। जैसे ईवाई की मेथोडोलॉजी का नाम क्या है? ईवाई गैम। तो साथ ही साथ इसके एक और पॉइंट ध्यान रख लेना, ऑडिट मेथोडोलॉजी, समझ गए सर। फिर आता है आपका एविडेंस, यानी क्या आपने एविडेंस ऑब्टेन किया उसकी बात करोगे। एंड लास्ट में कहता है कंक्लूजन मिला या कंक्लूजन नहीं मिला, उसको आप डॉक्यूमेंट करके चलो, उसको आप डॉक्यूमेंट करके चलो। यही आपके 6 से 7 पॉइंट हो गए। बिना रट्टा लगाए, बिना रट्टा लगाए बस आपने इसी फ्लो में इन पॉइंट्स को ध्यान रखना है। Quickly give me a thumbs up in the chat box. Done, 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 done. If these points are crystal clear to you. मात्र 14 मिनट 26 सेकंड, मात्र 14 मिनट 26 सेकंड, एंड अब ये ऐसे अपनी आखिरी सांसें ले रहा है। 50% से ज्यादा ऐसे कंप्लीट हो चुका है। क्लियर है boss? Come on, yes sir, awesome, very good. Jasmine, Priya, Neeraj, Vidhi, Swati, Aarti, Harsh, बहुत बढ़िया। अब सर आता है एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आरटीपी नवंबर 20, आरटीपी नवंबर 22, एंड शायद जो अब आपके मई नवंबर 24 के एग्जाम्स आ रहे हैं उसमें भी ये सवाल आपको देखने को मिले। सर ये क्या कहता है? इतनी देर से मैं गाना गा रहा हूं, significant matters, significant matter, significant matter. Sir ये सिग्निफिकेंट मैटर होते क्या हैं? मैंने कहा सिग्निफिकेंट मैटर वो है जिससे हमें सिग्निफिकेंट डर लगता है, जिससे हमें सिग्निफिकेंट डर लगता है। सर डी का क्या मतलब है? मैंने कहा सबसे पहले ध्यान रखना, डी का मतलब है सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी। इस ऑडिट को करने में आपको जितनी भी कठिनाइयां आई हैं, जितनी भी डिफिकल्टीज आई हैं, उसको आप डॉक्यूमेंट करके चलो। सर मैनेजमेंट टाइम पे एविडेंस नहीं देती, मैनेजमेंट गोइंग कंसर्न असेस नहीं करती, मैनेजमेंट कहती है ऑडिट जल्दी जल्दी करो। तो ये जितनी भी डिफिकल्टीज, जितनी भी डिफिकल्टीज हम कहां सीखते हैं? एसए 260 में। ये वही डिफिकल्टीज है जिनको आपने डॉक्यूमेंट करके चलना है। क्या डी समझ आ गया डर का? हाँ सर। सर ए का क्या मतलब है? ए का मतलब है ऑडिट प्रोसीजर। जब आपने ऑडिट प्रोसीजर करे तो आप डर गए। सर हम क्यों डर गए? आपको लगा फाइनेंशियल स्टेटमेंट में मटेरियल मिसस्टेटमेंट हो सकती है, या आपको लगा कि जो आपने रोमम असेस की थी वो रोमम अब कहीं ना कहीं ज्यादा है। अब अगर रोमम ज्यादा है तो क्या मैं बोल दूं डिटेक्शन रिस्क कम करनी पड़ेगी? हाँ सर, डिटेक्शन रिस्क कम करनी पड़ेगी। अगर डिटेक्शन रिस्क कम करनी है तो क्या मैं बोल दूं आपको टेस्टिंग ज्यादा करनी पड़ेगी? हाँ सर, टेस्टिंग ज्यादा करनी पड़ेगी। तो ये टेस्टिंग वाले प्रोसीजर क्या होते हैं सर? फर्दर ऑडिट प्रोसीजर, और इसी को हम प्यार से बोलते हैं auditors response to the risk, that is SA 330, that is your SA 330। तो बेसिक सी बात है सर, दो चीजें तो हमको समझ आ गई, डी भी समझ आ गया, ए भी समझ आ गया, यानी जो हमारे ऑडिट प्रोसीजर है उससे लगता है मटेरियल मिसस्टेटमेंट हो सकती है। प्लस जब हमने ऑडिट प्रोसीजर करे तो रिस्क असेस, रिस्क को रिवाइज किया और ऑडिटर का जो रिस्पॉन्स था टू दोज रिस्क, जो उसकी टेस्टिंग थी उसको वो भी रिवाइज करनी पड़ी। बाकी आर आर क्या है? अगला आर है सिग्निफिकेंट रिस्क। अगला आर है क्या? सिग्निफिकेंट रिस्क। जहां भी लगता है सिग्निफिकेंट रिस्क है सर, ये सिग्निफिकेंट रिस्क मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है, सारे बच्चे, सारे बच्चे जल्दी से एक बार मेरे को बताओ सिग्निफिकेंट रिस्क के क्या एग्जाम्पल थे। हिंट दे रहा हूं, हिंट दे रहा हूं मैं आप सबको, चैप्टर नंबर 5। फटाफट जल्दी से घूम फिर के और मुझे सिग्निफिकेंट रिस्क के एग्जाम्पल बताओ। क्लास खत्म होने के बाद तो हम ये गेम खेल सकते हैं। Very good Anurag Mandal, very good Anurag Mandal, very very good. और भी बाकी बच्चे जल्दी से बताएंगे मुझे सिग्निफिकेंट रिस्क के एग्जाम्पल। हाँ मुझे पता है रोमम ज्यादा है, निखिल तिवारी ने भी धूम मचा दी भाई साहब, क्लैपिंग हो जाए इन सब बच्चों के लिए जो एकदम शिद्दत से पढ़ाई कर रहे हैं। सर कॉम्प्लेक्स फ्रॉड, कहीं ना कहीं जो कॉम्प्लेक्स फ्रॉड है वही सिग्निफिकेंट रिस्क होती है। सर कॉम्प्लेक्स फ्रॉड का क्या मतलब था? Complexity of transaction, fraud, fraud किसके साथ? Related party. ओ का क्या मतलब था? रिलेटेड पार्टी की ऐसी ट्रांजैक्शन जो नॉर्मल कोर्स ऑफ बिजनेस में नहीं है, outside normal course of business में है, अनयूजुअल नेचर और जो सिग्निफिकेंट डेवलपमेंट्स होती रहती है, इन सब की बात हमने की थी चैप्टर नंबर 5 कॉम्प्लेक्स फ्रॉड में। क्लियर है? क्लियर है सर। तो वो सारी सिग्निफिकेंट रिस्क को आप डॉक्यूमेंट करेंगे। एंड सर अरे रे, अरे अभी तीन पॉइंट्स ही हुए हैं। पहला डी क्या था, भूल गए, ऐसे कैसे भूल गए बताओ, सिग्निफिकेंट डिफिकल्टी। दूसरा ए क्या था, ऑडिट प्रोसीजर, जिससे लगता है रिस्क ऑफ मटेरियल मिसस्टेटमेंट है, और फिर रिस्क रिवाइज करी, ऑडिट रिस्पॉन्स को रिवाइज किया। अगला था सिग्निफिकेंट रिस्क, जिसकी बात चैप्टर फाइव में होती है। एंड लास्ट आर क्या है सर, ऑडिट रिपोर्ट। हम यहां पे आपकी रिपोर्ट की बात करेंगे। सर रिपोर्ट में क्या है, मैंने कहा रिपोर्ट में है डाकू, डाकू जग्गा सिंह। सर डाकू का क्या मतलब है, मॉडिफिकेशन ऑफ ओपिनियन, यानी कहीं ना कहीं आप डिस्क्लेमर, एडवर्स या क्वालिफाइड ओपिनियन देंगे, या फिर आपकी रिपोर्ट में ईओएम पैरा आएगा एस ए सेवन जीरो सिक्स वाला। ठीक है, ठीक है सर। तो ये सारी बातें आपने बस ध्यान रखनी है। तो सिंपल सी बात है, significant matter is a significant डर। डर का मतलब है, लास्ट बार एक बार कर रहे हैं, डिफिकल्टी। ऑडिट प्रोसीजर जिससे लगता है मटेरियल मिसस्टेटमेंट ज्यादा है। आर का मतलब था sir significant risk, and last R का मतलब है ऑडिट रिपोर्ट जिसमें डाकू और ईओएम पैरा है। क्लियर है boss? Quickly give me a done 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 in the chat box if this answer is crystal clear. Done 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 for all of you. बता दो भाई साहब, मजा आ जाएगा। Very very good. अब आता है सर, अब आता है सब क्वेश्चन अंग्रेजी खेल वाला, अंग्रेजी खेल वाला क्वेश्चन आता है। देखो क्या कहता है, कहते हैं कई बार आपको अपनी प्रोफेशनल जजमेंट को, कई बार आपको अपनी प्रोफेशनल जजमेंट को भी डॉक्यूमेंट करना पड़ता है। सर तीन एग्जाम्पल बताओ जहां पे आप अपनी जजमेंट को डॉक्यूमेंट करते हो। तो मैंने कहा आ जाओ अपने नोट्स पे, मैंने आपको ये चीज डॉक्यूमेंट करवाई थी। देखो क्या कहते हैं सर, एसेज में कई जगह लिखा होता है consider certain matters, consider certain factors. तो जब भी आप वो फैक्टर्स और मैटर्स को कंसीडर करके अपनी जजमेंट बनाते हो, उसको डॉक्यूमेंट करना है कि आपने उन फैक्टर्स को कैसे कंसीडर किया, आपने उन फैक्टर्स को कैसे कंसीडर किया, इसको लेके आपने डॉक्यूमेंटेशन करनी है। तो ये कहता है रैशनल। रैशनल का क्या मतलब होता है सर? लॉजिक। आपने क्या लॉजिक लगाया for the auditor's conclusion when the requirement of standards on auditing. Requirement of standards on auditing कहती है auditor shall consider certain factor. तो जब भी ऑडिटर कंसीडर करता है सर्टेन फैक्टर, तो उसमें जो वो रैशनल लगाता है, उसमें जो वो लॉजिक लगाता है, उसको उसको डॉक्यूमेंट करके चलना है। क्या ये बेसिक बात समझ आती है? हाँ सर। तो एक पॉइंट तो हो गया फैक्टर्स वाला, एक पॉइंट तो हो गया फैक्टर्स वाला। बाकी दो पॉइंट्स क्या हैं? मैंने कहा बाकी दोनों पॉइंट्स में आपको बेसिस बताना है, किस बेसिस पे आपने कंक्लूड किया। बोलो मेरे साथ, किस बेसिस पे आपने कंक्लूड किया? सर क्या कंक्लूड किया? दो चीजों की बात करेंगे। पहली चीज, जहां पे भी मैनेजमेंट की सिग्निफिकेंट जजमेंट थी, जहां पे भी मैनेजमेंट की सिग्निफिकेंट जजमेंट थी, जैसे कोई अकाउंटिंग एस्टीमेट, क्या वो अकाउंटिंग एस्टीमेट रीजनेबल है कि नहीं, क्या वो अकाउंटिंग एस्टीमेट रीजनेबल है कि नहीं, तो आपने जिस बेसिस पे चेक करा ना reasonableness of the significant judgement, फिर से बता रहा हूं, जिस बेसिस पे आपने चेक करी reasonableness of the significant judgement, वो बेसिस आपने डॉक्यूमेंट करना है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैनेजमेंट ने कोई कोर्ट लिटिगेशन के लिए, अगर मैनेजमेंट ने कोई कोर्ट लिटिगेशन के लिए प्रोविजन बनाया, क्या ये एक अकाउंटिंग एस्टीमेट है? हाँ सर। तो मुझे बताओ किस बेसिस पे आपने अकाउंटिंग एस्टीमेट चेक किया? सर हमने कोर्ट का ऑर्डर चेक किया, हमने कोर्ट का ऑर्डर चेक किया, तो इसको डॉक्यूमेंट करना है, इसको आपने डॉक्यूमेंट करना है। तो क्या डॉक्यूमेंट करना है? बेसिस। आपको अपना बेसिस डॉक्यूमेंट करना है, किस बेसिस पे आपने reasonableness of the judgement check करी। क्या ये बेसिक बात समझ आती है? जितना समझ के चलोगे उतना आसानी रहेगी। ठीक है सर। सर ये तो जजमेंट की बात हो गई। अगला जो पॉइंट है ना वो तो बहुत ही तड़कता भड़कता है, वो तो और भी मसालेदार है। ये कहता है आपको डॉक्यूमेंट की ऑथेंटिसिटी पे शक था, आपको लग रहा था मैनेजमेंट कोई नकली डॉक्यूमेंट दिखा रही है। सर ऐसा क्यों लग रहा था? क्योंकि सस्पिशियस कंडीशन थी, क्योंकि सस्पिशियस कंडीशन थी। तो जब भी आपको सस्पिशियस कंडीशन मिली और आपको ऑथेंटिसिटी ऑफ डॉक्यूमेंट पे शक हुआ, तो आपने किस बेसिस पे, किस बेसिस पे कंक्लूड किया कि डॉक्यूमेंट ऑथेंटिक है? किस बेसिस पे कंक्लूड किया कि डॉक्यूमेंट ऑथेंटिक है? सर ये ऑथेंटिसिटी कब चेक करी हमने? जब हमको सस्पिशन हो रहा था। तो मुझे बताओ कैसे चेक कर सकते हैं authenticity of document? Sir authenticity check करने के लिए हम किसी एक्सपर्ट की मदद ले सकते हैं, so that could be the basis. Authenticity check करने के लिए हम किसी थर्ड पार्टी की कंफर्मेशन ले सकते हैं, that could be the basis. तो उसी बेसिस को आपने डॉक्यूमेंट करके चलना है। तो लास्ट बार एक बार बता रहा हूं, ध्यान से समझ लेना सर, तीन ऐसे केसेस होते हैं जहां पे आपको अपनी जजमेंट को डॉक्यूमेंट करना होता है। पहला क्या था सर, वो जो स्टैंडर्ड्स ऑन ऑडिटिंग के अंदर हम फैक्टर्स कंसीडर करते हैं ना, उसका रैशनल क्या है। ठीक है, रैशनल वर्ड याद रखना, थोड़ी सी अंग्रेजी है। रैशनल फॉर द ऑडिटर की कैसे उसने कंसीडर किए certain factors when it was required by the standards on auditing. ठीक है बॉस, ठीक है सर। बाकी दोनों बेसिस वाले हैं। Basis for the auditor's conclusion कब? जब उसको रीजनेबलनेस देखनी है मैनेजमेंट की जजमेंट की। ठीक है सर। एंड लास्ट वाला क्या था? Basis for checking the authenticity of document. क्या डॉक्यूमेंट ऑथेंटिक है कि नहीं, क्या ये हम हर बार चेक करते हैं? नहीं। जब आपको सस्पिशियस कंडीशन मिलेंगी, जब आपको शक होगा, तब आपको इसको देख के चलना है। So even as a student मुझे भी काफी दिक्कत आती है ऐसे टॉपिक में, बट जब आप इसको स्टेप बाय स्टेप मैनर में करते हो, थोड़ा सा टाइम देके करते हो, दो से तीन मिनट, तीन से चार मिनट, तो ये हो जाता है। ठीक है boss, quickly give me a done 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 if this point clear to all of you. जल्दी से बता दो सारे के सारे बच्चे, फटाफट बता दो, is this three marker topic clear? Because अगर ये एग्जाम में आया, मुझे बाकी दुनिया का नहीं पता, बट आपका ये ठीक होना चाहिए।
क्लियर है बॉस? वेरी गुड, सारे बच्चों के लिए ढेर सारी तालियां। बस खत्म होने वाला है chapter, all it's about to get over. अब सर आ जाता है अगला टॉपिक, ये किसकी बात करता है? कंप्लीशन मेमोरेंडम। इसी के ऊपर आई थिंक मई 19 में आईसीएआई ने क्वेश्चन पूछा और आपकी जो आरटीपी थी मई 24 उसमें भी इस पे सवाल था। सर कंप्लीशन मेमोरेंडम क्या है? तो नाम से पता चल रहा है मेमोरेंडम का क्या मतलब होता है? समरी। मेमोरेंडम का क्या मतलब होता है? समरी। तो ये कहता है भाई साहब आपको अपनी एक समरी बनानी है। सर समरी किसकी? सिग्निफिकेंट डर की। जो आपको अभी मैंने सिग्निफिकेंट डर दिखाया था ना, सिग्निफिकेंट मैटर्स आइडेंटिफाइड, और आपने उसको ऑडिट में किस तरह से डील किया उसकी एक समरी बनानी है। ठीक है सर। सर इससे क्या होगा, इससे क्या होगा, what is the purpose of it? ये बात मैंने आरटीपी वाली वीडियो में भी करी थी, वापस कर रहा हूं, ध्यान से समझना। सर दो चीजें होंगी, एक तो रिव्यूअर की हेल्प होगी, एक आपकी हेल्प होगी। एक तो रिव्यूअर की हेल्प होगी, एक आपकी हेल्प होगी। सर रिव्यूअर कर पाएगा इफेक्टिव और एफिशिएंट रिव्यू, और क्योंकि ये सिग्निफिकेंट मैटर्स का समरी है तो आप भी सिग्निफिकेंट मैटर्स को कर पाओगे। सर सिग्निफिकेंट मैटर से क्या होगा? मैंने कहा इधर देखो, सिग्निफिकेंट मैटर से क्या होगा, जल्दी से सारे बच्चे इधर देखो। मैंने कहा सिग्निफिकेंट मैटर से यह हो सकता है कोई इंडिविजुअल ऐसे का ऑब्जेक्टिव अचीव ना हो, कोई इंडिविजुअल ऐसे का ऑब्जेक्टिव अचीव ना हो जिसकी वजह से ऑडिटर का ओवरऑल ऑब्जेक्टिव रह जाए। तो जो हम ऐसे 200 में पढ़ते हैं ना, overall objective of independent auditor, वो ओवरऑल ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए हर इंडिविजुअल एसेस के ऑब्जेक्टिव अचीव होने चाहिए। तो ये कौन है जो आपके इंडिविजुअल एसेस के ऑब्जेक्टिव को अचीव करने से रोक सकता है? Sir significant matters. तो लास्ट में बस आपने ये लाइन को समझना है, also helps the auditor to consider whether, whether, whether नहीं, whether, whether any ऐसे ऑब्जेक्टिव कांट बी अचीव। अगर कोई एक ऐसे का ऑब्जेक्टिव रह जाएगा तो इस वजह से बेचारा ऑडिटर ओवरऑल ऑब्जेक्टिव भी अचीव नहीं कर पाएगा। क्लियर है पॉइंट? हाँ सर, लास्ट टाइम रिवाइज कर रहे हैं, फटाफट देखना। What is a completion memorandum summary, क्या क्या सिग्निफिकेंट मैटर थे, उनसे हमने कैसे डील किया, इसमें मेरा क्या फायदा? सर इसमें आपका ये फायदा है, आप सिग्निफिकेंट मैटर्स को अच्छे से समझ पाते हो और जो आपका रिव्यूअर है वो भी इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली रिव्यू कर पाता है, क्योंकि उसको पता है उसने सिर्फ सिग्निफिकेंट मैटर्स ही देखने हैं, उसने बाकी चीजें देखनी नहीं है। एंड लास्ट में ओवरऑल ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाता है, लास्ट में ओवरऑल ऑब्जेक्टिव अचीव हो जाता है। जल्दी से बता दो, is this point clear और not? Come on everyone, जल्दी से बताइए क्या ये बेसिक बात क्लियर है? हाँ सर। अब आ जाओ audit file. Sir audit file क्या है? ऑडिट फाइल में कुछ भी नहीं है, जो भी अभी तक आपने डॉक्यूमेंटेशन इकट्ठी करी, जो भी आपने अभी तक डॉक्यूमेंटेशन इकट्ठी करी उसका आप एक फोल्डर बनाओगे, ठीक है। ये फोल्डर फिजिकल भी हो सकता है, और इलेक्ट्रॉनिक भी हो सकता है। ये फोल्डर फिजिकल भी हो सकता है, इलेक्ट्रॉनिक भी हो सकता है। तो देखो क्या कहता है, audit file is nothing but a folder. जैसे हम हमेशा अपने फोल्डर्स बनाते हैं, इट कैन बी फिजिकल और इलेक्ट्रॉनिक, जिसमें आप अपनी ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन के रिकॉर्ड को डालते हो। मुझे एक बात बताओ, क्या ऑडिट फाइल की जो असेंबली है, क्या ऑडिट फाइल की जो असेंबली है जिस दिन ऑडिट रिपोर्ट साइन होती है उसी दिन कंप्लीट होनी चाहिए, या हमारे पास कुछ मोहलत है? हमारे पास कुछ मोहलत है सर, मोहलत है। हमारे पास टाइम है 60 डेज का। 60 days from the date of audit report आप अपनी ऑडिट फाइल की असेंबली कर सकते हो। तो देखो क्या कहता है, assembly of audit file should be done in not more than 60 days. 60 दिन आपको मिलेंगे, 60 दिन आपको मिलेंगे from the date of audit report to complete it. But remember, इसमें आप कोई नए ऑडिट प्रोसीजर नहीं कर सकते, कोई नए कंक्लूजन नहीं कर सकते। It is completely administrative process, it is completely a administrative process. अब आईसीए एग्जांपल पूछ सकता है एडमिनिस्ट्रेटिव प्रोसेस के, ये आपके स्टडी मटेरियल में भी दे रखे हैं। तो मुझे बताओ क्या क्या एग्जांपल थे। सर हम इसमें ना सॉर्टिंग कर सकते हैं, किसी डॉक्यूमेंटेशन को आगे लगाया, किसी को पीछे लगाया, ये सॉर्टिंग हो सकती है। क्रॉस रेफरेंसिंग हो सकती है, जैसे याद है बचपन में इंडेक्स बनाते थे, हाँ इस पेज नंबर में ये दे रखा है, इस पेज नंबर में ये दे रखा है, क्रॉस रेफरेंसिंग कर सकते हैं, ठीक है सर। साइन कर सकते हैं कि मैंने ये काम किया, साइन ऑफ कर दिया, ठीक है, तो साइन ऑफ कर सकते हैं चेकलिस्ट वगैरह पे। प्लस अगर लगता है कोई बेकार चीज है, कोई सुपरसीडेड डॉक्यूमेंट है जिसका कोई मतलब नहीं है, उसको डिलीट कर दो। प्लस अगर आपने कोई एविडेंस ऑलरेडी इकट्ठा कर रखा है, टीम के साथ डिस्कस कर रखा है, आप उसको डॉक्यूमेंट कर सकते हो। तो सिंपल सी बात है, याद रखना, हमारी जो ऑडिट फाइल है हम उसको एसएसडी में डालेंगे, हम उसको एसएसडी में डालेंगे। सर एसएसडी का क्या मतलब है? सॉर्टिंग कर ली, आगे पीछे कर लिया, ठीक है, प्लस क्रॉस रेफरेंसिंग कर ली, इस पेज नंबर पे ये है, इस पेज नंबर पे ये है, ठीक है सर। और क्या कर सकते हैं, साइन ऑफ कर सकते हैं चेकलिस्ट वगैरह पे कि भाई मैंने काम कर दिया है। डी से डिलीट कर सकते हैं, कोई बेकार चीज है, सुपरसीडेड, सुपरसीडेड मतलब बेकार, काम की नहीं है, उसको डिलीट कर दो। एंड लास्ट में ये कहता है documentation of the evidence already obtained, नया एविडेंस नहीं लाना, कोई भी नया एविडेंस नहीं लाना, आप उसको डिलीट कर सकते हो। Is this point clear to all of you? Yes sir. अब सर लास्ट में एक बात ध्यान रखना सर, क्या after the assembly of audit file, मान लो आपका फोल्डर रेडी हो गया, क्या अब मेरे, मेरे पास जो मामला रेडी हुआ है, जो मेरी ऑडिट फाइल रेडी हुई है, इसको, इसमें से मैं चीजें डिलीट कर सकता हूं? नहीं सर। क्या इसमें मैं चेंजेस कर सकता हूं? नहीं सर। एक बार ऑडिट फाइल रेडी हो गई, आप इसको हाथ भी नहीं लगाओगे। कब तक? सात साल तक। सात साल तक आप इसको हाथ नहीं लगाओगे। It should be retained for a period of seven years. थाला फॉर अ रीजन, थाला फॉर अ रीजन। आपने इसको सात साल तक रिटेन करना है सर। कब से? From the date of audit report और the group audit report if later, ठीक है। तो ये आपने बात ध्यान रख के चलनी है। क्लियर और नॉट? Yes sir. अब लास्ट में आता है सर, ये ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन किसकी है? ये ऑडिट डॉक्यूमेंटेशन किसकी है मुझे बता दो।
मेरे वर्क पेपर, मेरे वर्क पेपर, मेरी Audit Documentation, मेरी Audit Documentation मैं किसी को भी शेयर नहीं करूंगा। यह कहता है audit documentation is the property of the auditor. But अगर ऑडिटर चाहे, अगर ऑडिटर चाहे अपनी मर्जी से, अगर ऑडिटर चाहे अपनी मर्जी से, सर मर्जी को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? डिस्क्रिशन। मैं अपनी डिस्क्रिशन से इसमें से थोड़ा बहुत, इसमें से थोड़ा बहुत क्लाइंट को दे सकता हूं, बट याद रहे इससे दो चीजें नहीं होनी चाहिए। सर क्या कल को आगे क्लाइंट मेरे को ना बोल सके कि तुमने काम तमीज से नहीं किया। It should not undermine the validity of work perform. और अगर मैंने क्लाइंट की इंफॉर्मेशन किसी के साथ शेयर कर दी तो क्या, तो क्या कॉन्फिडेंशियलिटी बुरा मान जाएगी? हाँ सर, अगर कॉन्फिडेंशियलिटी बुरा मान गई तो इंडिपेंडेंस पे भी इंपैक्ट आएगा। तो याद रखना दो चीजें नहीं होनी चाहिए। It should not undermine the validity of work perform, कल को आगे ये ना बोले कि यार काम ठीक से नहीं किया। और दूसरी चीज है it should not affect the independence in case of assurance engagement, जहां पे आप अपना ओपिनियन देते हो। तो यहां हमारी complete revision of SA 230 audit documentation complete होती है। जितनी चीजें मैंने कराई इससे आपके क्वेश्चन बैंक के सारे के सारे सवाल एकदम बढ़िया तरीके से कवर हो जाएंगे। सो ऑलवेज रिमेंबर सर क्या, success is not a one day game, success is not a one day game sir. छोटे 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 स्टेप्स लेने हैं, छोटे छोटे एफर्ट्स करने हैं। जब आप रोज रोज ऐसे स्मॉल एफर्ट्स करोगे, day in and day out, आपको सक्सेसफुल होने से कोई नहीं रोक सकता। सो यूं ही यूं ही यूं ही यूं ही मित्रों खुशी खुशी प्यार से पढ़ते रहें, क्योंकि खुशी से पढ़ेंगे तभी आगे बढ़ेंगे। Have an awesome day ahead. हमें राही ऑडिट के फिर मिलेंगे चलते चलते। अभी तक अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो do give it a like and yes stay subscribe to the channel for more such videos. लगे रहो।